Good evening everyone, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से pathfinder UPSC पर। So my dear future IAS officers, today we are going to discuss another important part, ठीक है, of art and culture section, that is Ajanta and Ellora. A fascinating story है, एक बहुत ही अच्छी कहानी है अपने आप में इन गुफाओं की, क्योंकि ये गुफाओं, ये जो गुफाएं हैं, ये जो caves हैं, ये बोल उठती हैं। जी हाँ, तो आज मैं उन्हीं के बारे में आपको यहाँ पे डिटेल में बताना चाहूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखेंगे बच्चों यहाँ पे, हाँ जी, पहले मुझे आप ये बताएं कि आप लोग आंसर राइटिंग कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, बताएं आंसर राइटिंग कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। चलिए अभी चर्चा करते हैं इन caves पे और देखते हैं कि आप में से कितने लोग आंसर राइटिंग कर रहे हैं। तो जैसा कि आप सभी को मालूम है कि one out of every three selections in UPSC CSE 2022 is from Unacademy. तो आप भी अब आप इस, आप Unacademy का हिस्सा हो सकते हैं, Unacademy के साथ में अपनी तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि अब बैच आपके लिए अवेलेबल है केवल सेवन ट्रिपल नाइन में, ठीक है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये बैच सेवन ट्रिपल नाइन में अवेलेबल है। इस बैच का को स्टार्ट जो है, ये बोध आपका जो सॉरी उड़ान बैच है, ये स्टार्ट हो रहा है फर्स्ट अगस्त से। इसमें 900 प्लस लाइव आवर्स मिलेंगे आपको, मेंस प्री के टेस्ट, लाइव आंसर राइटिंग, ठीक है, कॉम्प्रिहेंसिव पूरा सिलेबस कवर होगा, और साथ में फ्री में मेंस और इंटरव्यू की जो मेंटोरशिप है, जो बच्चे प्री निकालेंगे उनको मिलेगा, और टॉपर्स की क्लासेस यहाँ पे आपको मेंटोरशिप के तौर पे how to write a good answer, ये सारी चीजें मिलेंगी। एक वेल प्लान्ड शेड्यूल है, लेकिन सबसे खास बात यह है कि प्राइस हाइक हो रहा है। जी हाँ, क्योंकि बहुत से बच्चे और लिमिटेड सीट्स हैं हर एक बैच में, इसीलिए बैच अगर आप देखोगे तो एवरी फिफ्टीन डेज पे आ रहा है, ताकि बहुत ज्यादा बड़ा बैच ना हो जाए कि हर एक बच्चे के डाउट टीचर सॉल्व ना कर पाए। तो यहाँ पे 35% प्राइस हाइक हो रहा है। उसके पहले आप DEEPAK1 कोड यूज करके मेरे पर्सनल मेंटरशिप में यूपीएससी की तैयारी यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो एक बेनिफिट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। दूसरा, अगर आप देखेंगे तो आप एवरी संडे समुद्र मंथन की टेस्ट सीरीज में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं DEEPAK1 कोड से। आप इसे स्कैन कर ले, यहाँ से आप मुझसे जुड़ सकते हैं टेलीग्राम पे, यहीं पे आपको नोट्स, और आज मैं आपको बताऊंगा एक लिंक जहां से आपको ज्वाइन करना है। तो आज मैं दो caves के बारे में और साथ में एक और cave जो बहुत इंपॉर्टेंट है एलिफेंटा, उसके बारे में भी आज यहाँ पे डिस्कस करूंगा। क्लियर है? तो मैं आपको यहाँ पे तीन caves के बारे में आज पढ़ाने वाला हूं, Ajanta, Ellora और एलिफेंटा, ठीक है। Yes, but the most important point is कि अगर आप मेरे साथ तैयारी कर रहे हो तो आपके एक नोट्स कॉपी बनी रहनी चाहिए, क्योंकि ये art and culture का मुझे लग रहा है कि यूट्यूब में पहला सेशन होगा जो कंप्लीट होगा पूरा, क्योंकि इससे पहले तो मैंने भी कई कराए हैं, लेकिन लिटरेचर और म्यूजिक तक गया हूं, लेकिन मैं इस बार पूरा इलेबोरेट करके कराना चाह रहा हूं। क्या टारगेट लेना चाहते हैं आप कि कब तक फिनिश कर दिया जाए art and culture?
मुझे लगता है कि art and culture हम लोग 15 अगस्त तक रेगुलर क्लास लेके मंडे टू फ्राइडे, ठीक है, क्योंकि सैटरडे गैप करके संडे को आपको मैं मैराथन कराऊंगा। क्या आप सभी को मालूम है इस संडे को मैं लाइव सुबह साढ़े ग्यारह बजे मॉडर्न हिस्ट्री आपको कराने वाला हूं, ठीक है। मॉडर्न हिस्ट्री के दो मैराथन होंगे, एक इस संडे होगा, एक अगले संडे होगा। इस संडे जो मॉडर्न हिस्ट्री का मैराथन होने वाला है बच्चों, इस संडे में आपको टॉपिक कवर कराने वाला हूं आपके एडवेंट ऑफ यूरोपियन से लेकर 1857 तक। नेक्स्ट संडे में आपको टॉपिक कराने वाला हूं 1857 टू 1947 तक। ऐसा क्यों? क्या आपने कभी सोचा कि कई बार लोग कहते हैं कि स्पेक्ट्रम की किताब को रिवीजन करो, मल्टीपल रिवीजन होने चाहिए, लोग कहते हैं ना, लेकिन अगर मैं आपको अच्छे से इसी तरीके से स्टोरी फॉर्मेट में बार बार रिवीजन करा दूं तो एक बार मैं मॉडर्न आपको दो बार स्टोरी फॉर्मेट में एक पूरा का पूरा रिवीजन करा दूंगा, एक बार फिर प्रीलिम्स के टाइम करा दूंगा। तो आप समझिए कि आप अगर मेरे साथ जुड़े ना तो आपका आधा लोड जो है, जो कहते हैं ना कि एक आपके ऊपर बर्डन है, वो आधा कम हो जाएगा। Art and culture डेली हम चार बजे मिल रहे हैं, कितने अच्छे से कर रहे हैं। अगर आप खुद जानो ना कि जितना मटेरियल मैं आपको एक घंटे की क्लास में देता हूं, इतना अगर आप सर्च करोगे तो भी आपको तीन चार घंटे लग जाएंगे एक ही सब्जेक्ट पढ़ने में, उतना मटेरियल भी, ठीक है। हाँ, तो एक बेनिफिट आपको वहां पे ये मिल जाना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज आगे art and culture में। तो art and culture में सबसे पहले मैं आपको Ajanta Ellora पढ़ाने वाला हूं, तो थोड़ा सा इनको एक बार इनकी जानकारी को मिलाकर देख लें, कुछ चीजें बहुत ही इनमें करीब हैं और बहुत बड़ा बहुत माइनर सा डिफरेंस भी है। तो एक बार अगर आप यहाँ पे देखेंगे, ठीक है, तो Ajanta cave जो है, जो Ajanta cave आपको यहाँ पे दिख रही है, क्लियर है, ये औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में आपको देखने को मिलेगी। वहीं पे ये भी औरंगाबाद के पास में महाराष्ट्र में है, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट में। ellora caves भी, Ellora को हम बेरुल लेना caves भी कहते हैं। याद रखना, लेना जो शब्द है ये समटाइम ऐसा भी देखने को मिलता है, ये संस्कृत वर्ड है, ठीक है, संस्कृत वर्ड है use for the cave, clear, ये संस्कृत वर्ड है जो cave के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट क्या लिखा है, constructed between second century BC to six century BC, ठीक है। इसका कंस्ट्रक्शन जो था वो सेकंड सेंचुरी बीसी से लेकर सिक्स्थ सेंचुरी एडी तक हुआ था, क्लियर है। हम ये मान सकते हैं कि ये करीब 200 बीसी से लेकर 600 एडी के आसपास में हुआ था, लेकिन इसका कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ था सिक्स सेंचुरी एडी से टेंथ, और ये 600 से, ठीक है, और करीब हजार एडी तक हुआ था। अब अगर आप इसको देखोगे तो क्या आप एक कंपेयर कर सकते हो कि Ajanta पहले बनी है और जब Ajanta जो पहले मतलब बनना स्टार्ट हुई है उसके बाद में स्टार्ट हुई है कौन सी, Ellora, क्योंकि Ajanta का मेन पार्ट तो 200 से 600 के बीच में हो गया था, लेकिन उसके बाद में भी इसमें कंस्ट्रक्शन स्टार्ट रहा, क्लियर है। ले और यहां पे तो ये 600 में स्टार्ट ही हुआ था, क्लियर है, 600 में तो स्टार्ट ही हुआ था।
आप जरा मुझे बताओ, आपने ancient हिस्ट्री पढ़ रखी है, क्या 200 टू 600 एडी के बीच में या 200 बीसी से लेकर 600 एडी के बीच में अगर हम लोग देखें तो इसका सेकेंड पार्ट जो हमें दिखता है ना, ये तो हमें लग जाएगा कि हिंदुइज्म का होगा, लेकिन 200 बीसी के आसपास का जो समय था ये तो उस समय बुद्धिज्म डोमिनेट कर रहा था। कर रहा था कि नहीं कर रहा था? जल्दी बताएं, क्या बच्चों इस समय बुद्धिज्म डोमिनेट कर रहा था? टेल मी। आप बोलेंगे हाँ कर रहा था, क्योंकि बुद्धिज्म डोमिनेट कर रहा था। बुद्धिज्म के बाद में जो ब्राह्मणिज्म का रिवाइवल स्टार्ट हुआ था शुंग डायनेस्टी से स्टार्ट हुआ, after when the Mauryan empire decline, ठीक है। तो after the Mauryan empire Shunga dynasty was there and they started the revivalism of they started revivalism of Brahmanism. तो ब्राह्मणिज्म को they revive at the time. और जब ब्राह्मण जब रिवाइव किए तो हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा कि बाद में कुछ Hindu टेम्पल्स या हिंदुओं को भी कुछ आपको caves यहाँ पे देखने को मिलेंगे। लेकिन ये जब स्टार्ट हुआ तो उस समय तो हिंदुइज्म आ ही गया था पूरी तरीके से। एक बार फिर से लेटर वैदिक टाइम के बाद में फिर से एक बार जो सनातन या हिंदुइज्म जो है वो आ चुका था, इसलिए यहाँ पे डोमिनेंस किसका होगा, यहाँ पे डोमिनेंस किसका होगा? जाहिर सी बात है Hindu का। कैसे, उसके मैं एग्जांपल अभी आपको बताऊंगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे टोटल थर्टी caves हैं, एक इनकम्प्लीट है तो कभी-कभी लोग ट्वेंटी नाइन भी बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि वो प-, एक इन, इनकम्प्लीट है और बाकी ट्वेंटी नाइन कंप्लीट है, इसीलिए ट्वेंटी नाइन कभी-कभी लोग लेते हैं, लेकिन टोटल थर्टी caves हैं। और यहाँ पे टोटल हंड्रेड caves हैं, लेकिन हम अपनी पढ़ने के लिए थर्टी फोर, क्योंकि thirty four caves only open for the peoples, open for the public, ठीक है, लोगों के लिए ओपन है केवल थर्टी फोर caves, जिनमें अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे हिंदुइज्म, बुद्धिज्म और जैनिज्म तीनों के लिए डेडिकेटेड है। मैं आगे अभी बताऊंगा आपको, ये देखेंगे यहाँ पे। फिर Ajanta cave देखेंगे तो Ajanta cave जो है ना इंटायरली बुद्धिज्म है, ये पूरा का पूरा cave जो है एक ही धर्म को लेकर बनाए गए, एक ही धर्म का डोमिनेंस है। तो दो सौ से छह सौ के बीच में बुद्धिज्म का डोमिनेंस था, बाद में और caves बने हैं, लेकिन जो मेन Ajanta cave है वो केवल एक ही रिलीजन को रिफ्लेक्ट करता है, बुद्धिज्म को। और वहीं पे अगर आप देखेंगे तो Ellora जो है उसमें हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, जैनिज्म, ये तो एक एक कॉमन सेंस है ना कि अगर हमने ancient हिस्ट्री को बहुत अच्छे से पढ़ रखा है तो हम किसी भी मोन्यूमेंट के टाइम पीरियड को देखकर ये बता सकते हैं कि वो किस रिलीजन से, किस, अ, टाइम, मतलब कहते हैं कि किस डायनेस्टी से जुड़ा होगा।
एक बेसिक रिलेट तो हम कर ही सकते हैं ना। जी हाँ, आगे देखेंगे बच्चों, ये Ajanta cave में अगर आप देखोगे तो सातवाहन डायनेस्टी, वकाटक डायनेस्टी और चालुक्य, तीन डायनेस्टी का यहाँ पे कंट्रीब्यूशन रहा है। और वही Ellora में राष्ट्रकूटा, कलचुरी, चालुक्य और यादव, इन चार डायनेस्टीज का योगदान रहा है, कंट्रीब्यूशन रहा है। फिर अगर आप देखेंगे तो सेकेंड से लेकर फर्स्ट सेंचुरी बीसी जो ये डेवलपमेंट हुआ, मतलब 200 से लेकर करीब 100 बीसी तक, वो हीनयान फेज में डेवलप हुआ। ठीक है, तो याद रखेंगे ये जो Ajanta caves है इसमें आपको महायान, हीनयान दोनों देखने को मिलेंगे, लेकिन हीनयान सबसे पहले स्टार्ट हुआ, ठीक है, और बाद में फिफ्थ सिक्स्थ सेंचुरी में इसमें जो डेवलपमेंट हुआ वो महायान के अंडर में डेवलप हुआ। और हम सभी को मालूम है कि बौद्ध धर्म जो है हीनयान महायान दो भागों में बटा हुआ है, लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे हमें यह समझना है कि ये जो हीनयान है ये आइडल वर्शिप नहीं करते थे, ये सिंबल वर्शिप करते थे, सिंबल वर्शिप करते थे। और महायान जो है इन्होंने गौतम बुद्ध की आइडल वर्शिप स्टार्ट की, मालूम है ना इतना, they started the idol worship और वहां सिंबल वर्शिप था। इसीलिए मुझे बताओ आप 200 से 100 बीसी के बीच में जो भी caves बनाए गए होंगे क्या वहां पे केवल सिंबल होगा? जी हाँ, वहां पे केवल आपको सिंबल मिलेगा। लेकिन 500 से 600 एडी के बीच में जो बनाए गए वहां पे क्या स्कल्पचर मिलेगा? जी हाँ, गौतम बुद्ध का बुद्ध, बुद्धा स्टेचू या फिर स्कल्पचर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, जी हाँ। और वहीं पे अगर आप Ellora देखेंगे तो Ellora की स्टार्टिंग Hindu फेज से हुई, तो 550 टू 600 एडी Hindu फेज, उसके बाद फिर 600 टू 730 बुद्धिज्म फेज, और फिर बाद में 730 टू 950 Hindu and Jain phase. इनके तीन चरणों में इसका विकास हुआ, इसका दो चरण में, दो समय काल में विकास हुआ, दो टाइम पीरियड इससे एसोसिएट है। क्लियर हुआ? नेक्स्ट अगर आप देखेंगे तो Ajanta cave में पेंटिंग, आर्किटेक्चर, स्कल्पचर के लिए काफी फेमस है। ये भी आर्किटेक्चर और स्कल्पचर के लिए काफी फेमस है, लेकिन कैलाशनाथ टेम्पल जो है ना, ये इसकी स्पेशल फीचर है। एक ऐसा टेम्पल जो एक बड़ी सी चट्टान को काटकर बनाया गया, मोनोलिथिक टेम्पल। हम अपने art and culture के सफर में अब तक हमने पिलर्स देखे मोनोलिथिक, हमने cave में आज हमें पता चल रहा है कि cave के अलावा एक बहुत बड़ा मंदिर, बहुत ही विशाल मंदिर, वो भी एक चट्टान से कार्व करके बनाया गया है। ये दुनिया का एक हिसाब से अगर आप देखेंगे तो अजूबा ही है, एक वंडर ही है, ये हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। क्लियर है? आगे हम लोग देखेंगे, इसकी पिक भी देखेंगे। तो जरा मुझे बताएंगे क्या ये बेसिक जानकारी आपको क्लियर हुई? कोई डाउट तो नहीं है Ajanta caves about the Ellora caves? ठीक है, यहाँ पे Ajanta Ellora के टाइम पीरियड के बारे में, रूलर्स के बारे में, because UPSC sometime ask the question on the basis of the rulers.
ठीक है, तो ये रूलर से भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो आपको मालूम होना चाहिए। दूसरा, अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन कहाँ से आ सकता है। यहाँ पे क्वेश्चन एक तो यहाँ से आ सकता है caves के नंबर पे, दूसरा क्वेश्चन कहाँ से आ सकता है, रूलर से, और तीसरा आ सकता है डेवलपमेंट। ठीक है, क्योंकि इसमें फेज है, पहला हीनयान फिर महायान, या Hindu Buddhist और Hindu Jain. क्लियर? अभी क्लियर हुआ आपको? आपको ही, आप, आपको ही आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो एमसीक्यू उसमें प्रॉब्लम तो नहीं होगी ना? चलो अब चलते हैं Ajanta cave के बारे में। तो Ajanta caves के बारे में यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे हो, क्लियर है कि जो Ajanta caves हैं ये अर्लीस्ट Ajanta caves और carve out in second century BC, जो कि अभी हमने पढ़ा 200 बीसी के करीब में। यहाँ पे हॉर्स शू शेप्ड क्लिफ है। आपने कभी घोड़े के पैर में ऐसे एक लगाया जाता है क्लिफ, आपने देखा होगा ऐसे, मतलब एक हॉर्स शू आपने देखा होगा ना जो लगाई जाती है। ठीक है, तो ये जो आपको है ये पूरा का पूरा जो आपका Ajanta cave है वो इट लुक्स लाइक दैट. ठीक है, और वहीं नीचे एक नदी बह रही है भोगवा रिवर, वो सॉरी वा, वाघोरा रिवर, और इसी रिवर से एक सीढ़ी गई है ऊपर की ओर, ठीक है, cave में। तो यहाँ पे हॉर्स शू शेप्ड क्लिफ भी है, ठीक है, जहाँ हम नदी के सहारे ऊपर पहुँचते हैं cave में, और cave looks like something like that. Clear है? इस तरीके से कुछ आप देखोगे तो वो cave देखने को मिलती है। They were used by the Buddhist monk. ये Buddhist मॉन्क यूज करते थे प्रेयर हॉल के लिए। प्रेयर हॉल मैंने कल आपको बताया था, चैत्य कहते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है, और वहीं पे कुछ रहने के लिए यूज करते थे मॉनेस्ट्री के लिए। तो अभी आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि Ajanta caves को 900 सालों तक, 900 इयर्स, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ 9 सेंचुरीज, 900 सालों तक लोगों ने चैत्य, ठीक है, और विहार के रूप में यूज किया। लोगों ने चैत्य और विहार के रूप में 900 सालों तक इसका प्रयोग किया। ठीक है जी हाँ। वहीं पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो टोटल 30 caves हैं, जो 30 गुफाएँ मिली हैं, इनमें से जो 5 हैं, ठीक है, cave number 9, 10, 19, 26 and 29 are the चैत्यगृह। ये प्रेयर हॉल है, बाकी सभी रेस्ट विहार हैं। तो याद रखेंगे टोटल अगर 30 हम मानते हैं तो 30 में 5 जो है चैत्य हैं, ठीक है, यहीं पे लिख देता हूं, चैत्य कितने 5 हैं, बाकी 25 क्या है, विहार है, बाकी 25 विहार है। क्लियर है? और जो चैत्य caves में अगर नंबर की बात करें तो 9, 10, 19, 26 और आपका 29, मतलब 9, 10, 19, 26 और 29 है। अब आप बोलोगे क्या नंबर याद करना? बिल्कुल नहीं याद करना, क्योंकि इनमें से जो इंपॉर्टेंट caves है वो मैं आपको पढ़ा दूँगा।
ठीक है, तो अभी आपको चैत्य विहार कितने समझ में आया, नदी कौन सी, वाघोरा, क्लियर है। ये सेकेंड सेंचुरी बीसी में स्टार्ट हुआ, हॉर्स शू शेप्ड क्लिफ देखने को मिलेगा, ओके। उसके बाद फिर Buddhist मॉन्क ने प्रेयर हॉल और मोनेस्ट्री दोनों के रूप में यूज किया। पांच चैत्य हैं और बाकी पच्चीस क्या है, विहार है। आगे देखेंगे, बोला जाता है कि डेट और स्टाइल दोनों को देखते हुए इसको हम दो भागों में बांटते हैं। एक बोलते हैं फेज वन और एक हम बोलते हैं फेज टू। फेज वन जो अभी मैंने आपको बताया 200 से 100 बीसी के बीच में, इसमें हमें देखने को मिलता है the earliest excavation were done by Satavahanas. तो याद रखेंगे सम टाइम स्टेटमेंट ऐसा आ सकता है कि Ajanta caves was like the Ajanta caves cave construction was started by the Satavahana या सातवाहना इनिशिएटेड, बिल्कुल, क्योंकि इसका जो अर्लीस्ट पार्ट है, जो सबसे फेज वन है, उस समय सातवाहन ने ही इसको स्टार्ट कराया था और ये हीनयान से संबंधित था। क्लियर है जी हाँ। The object of worship is a stupa here, यहाँ पे वर्शिप के लिए स्तूप का प्रयोग किया गया है। Cave नंबर नाइन, टेन, ट्वेल्व, थर्टीन और फिफ्टीन है बिलोंग टू दिस इरा, और इनमें हमें एक स्तूप भी देखने को मिलता है। ठीक है, तो जो टोटल पच्चीस तीस cave हैं उसमें नाइन, टेन, ट्वेल्व, थर्टीन और फिफ्टीन है, ये फर्स्ट फेज की है। अब आते हैं सेकेंड फेज में। Second phase was started between the fifth century to sixth century AD. These excavations are major contribution of the Vakataka and Chalukya. और यहाँ पे महायान स्टार्ट हो गया था फेज, इसलिए क्या यहाँ पे आइडल वर्शिप होगा? जी हाँ, यहाँ आइडल वर्शिप है और यहाँ पे स्टूपा मतलब सिंबल वर्शिप। क्लियर है, यहाँ पे आइडल वर्शिप है, यहाँ पे सिंबल वर्शिप है। बताएं क्लियर हो रहा है? नोट्स को काफी अलग अलग कर दिया गया है ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। ठीक है जी हाँ, चलो आगे देखेंगे। ये जो सातवाहना फेज और वकाटक फेज है, इनमें कुछ चीजें हमें देखने को मिलती हैं। सबसे पहले क्या देखने मिलता है, थ्रू आउट हिज लाइफ बुद्धा जो थे वाज अगेंस्ट द स्कल्पटिंग और पेंटिंग। वो नहीं चाहते थे कि कोई चित्र बने, कोई मूर्ति बने और मुझे भगवान की तरह पूजा जाए, क्योंकि यही कंसेप्ट था हीनयान का। ठीक है, हीनयान का। लेकिन लेकिन बाद में महायान में उनको ईश्वर की तरह पूजा जाने लगा, उनकी मूर्तियां बन गई। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे गौतम बुद्ध मतलब भगवान को, गौतम बुद्ध भगवान को सिंबल के तहत दिखाया गया। क्लियर है, सिंबल के तहत। अब सिंबल में अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो cave number nine, cave number ten are the stupa containing worship hall of Chaityagrih.
देख रहे हैं आपको cave नंबर 9 और 10 में हमें स्तूपा मिला हुआ है, और वहीं cave नंबर 12, 13 और 15 है जो है ये बिहार है। याद रखेंगे 5 cave इस टाइम पीरियड में बने थे, जिसमें 2 चैत्य हैं और 3 क्या है, बिहार है। अब आप बोलोगे इतना ज्यादा ही याद रखना है, नहीं, लेकिन ये तो याद रहेगा 9 10 चैत्य, 9 10 चैत्य थे, ये तो याद रहेगा, इसलिए याद रहेगा क्योंकि 9 और 10 बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है जी हाँ, क्लियर। चलिए हम एक बार एक cave नंबर 9 के बारे में पढ़ते हैं। Cave नंबर 9 जो है, this apsidal Chaityagrih is datable to second century BC, 200 BC के टाइम में बना था। ये हीनयान बुद्धिज्म का फेज जो था उसको रिफ्लेक्ट करता है, क्योंकि यहाँ पे हमें एक लिटर्जिकल हॉल मिला हुआ है। लिटर्जिकल हॉल क्या होता है कि वो हॉल जहां पे किसी के मरने के बाद में, किसी की मृत्यु के बाद में मरणोपरांत हम उसकी पूजा उपासना आराधना करते हैं। इसीलिए इस हॉल में स्तूपा, स्तूप किसका प्रतीक है, महापरिनिर्वाण का। ठीक है, तो गौतम बुद्ध को निर्वाण तो मिल गया था जब ज्ञान मिला, लेकिन महापरिनिर्वाण जो है जब इस शरीर को त्यागा था उसे कहते हैं। तो इसीलिए ये जो स्तूपा रिफ्लेक्ट करता है ये एक लिटर्जिकल हॉल है, मतलब मरणोपरांत हम किसी की उपासना और हम उसकी आराधना कर रहे हैं। इसलिए अगर आप देखेंगे तो लिटर्जिकल हॉल है with the monolithic stone stupa carved from the living rock. ठीक है, अब यहाँ पे आपको मोनोलिथिक स्टोन दिखेगा, ठीक है, ऐसा कुछ दिखेगा, लेकिन अभी ये cave नंबर 19 का है, 9 का नहीं है। आप 9 में बस आप समझेंगे कि एक केवल स्तूपा है, ठीक है, ओनली स्तूपा, ठीक है, ओनली स्तूपा। फॉर एग्जाम्पल अगर आप ऐसे देखो तो ये आपको दिख रहे होंगे, मैं आगे बता देता हूँ बड़ा थोड़ा सा, ये दिख रहा है। अब अगर इसमें आप मूर्ति छुपा दो गौतम बुद्ध की, अगर आप गौतम बुद्ध की मूर्ति हटा दो तो cave नंबर 9 हो जाएगा, और वहीं पर अगर गौतम बुद्ध खड़े हुए आ गए तो cave नंबर 19 हो जाएगा, और अगर सीटेड गौतम बुद्ध आ गए मतलब बैठे हुए तो cave नंबर 26 हो जाएगा। ठीक है, आप जरा मुझे चैट बॉक्स में बताओ, इस स्तूप में तो गौतम बुद्ध की फोटो दिख रही है, cave नंबर 19 में स्टैंडिंग बुद्धा है, cave नंबर 26 में सीटेड बुद्धा है। इट मींस ये महायान के होंगे, इट मींस ये महायान के होंगे। जी हाँ, ये बात कर रहे हैं सेकेंड फेज की, जिसे चालुक्य और वकाटक ने बनाया था। लेकिन जब यही मूर्ति पूजा नहीं होती थी तो ये मूर्तियां नहीं होती थी, ऐसा ही एक स्ट्रक्चर होता था स्तूप का, और वही स्तूप का स्ट्रक्चर वर्शिप किया जाता था, ठीक है, उसी की पूजा होती थी। इस आधार पे हम देखते हैं यहाँ पे cave नंबर 9 में आपको केवल वह स्तूप मिलेगा।
ठीक है जी, आगे समझ में। चलो फेज टू देखेंगे, वकाटक फेज के नाम से जाना जाता है। चालुक्य का बहुत कम कंट्रीब्यूशन था। इस समय एक वकाटक डायनेस्टी के किंग थे हरिसेन, ठीक है। इनको बोला जाता है कि इन्होंने सेकेंड फेज में इसका डेवलपमेंट स्टार्ट करवाया। अब फेज वन से इसका जो मेजर डिफरेंस यही है कि गौतम बुद्ध जो है इस समय उनको महायान बुद्धिज्म के तहत, ठीक है, उनको इमेज या आइडल में दिखाया गया है, ठीक है, उनकी आराधना जो है मूर्ति के रूप में की गई है। इसीलिए cave 19, 26, 29 ये दोनों, ये तीनों चैत्य ग्रह हैं, ठीक है, और बाकी सब विहार हैं। यहाँ पे चैत्य दो हैं, वहां पे तीन है, टोटल पांच ही तो चैत्य थे। बस आप एक जगह का चैत्य याद रखो, 9 10, तो बाकी में आपको तीनों क्या दिखेंगे, चैत्य हैं। कौन से, 19, 26 और 29। आइए थोड़ा cave नंबर 19 देखते हैं। cave नंबर 19 अगर हम लोग देखें, ठीक है, तो ये फिफ्थ सेंचुरी में इसका विकास किया गया था, इसको डेवलप किया गया था, ठीक है। यहाँ पे बुद्धा की एक स्टैंडिंग इमेज दिखती है, यहाँ पे बुद्ध जो है वह खड़े हुए मुद्रा में है, मतलब बुद्ध यहाँ पे बिल्कुल स्टैंडिंग एक जगह पे आपको खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं, दिख रहा है आपको स्तूप में ये वाला फेज, ठीक है। दूसरा अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो ये जो cave है is known for its sculptural grandeur, मतलब ये बोला जाता है कि अपने स्कल्पचर के लिए काफी ज्यादा मशहूर है, ठीक है, जो फ्रंट से स्कल्पचर दिखता है। और the hall has painted depiction of Buddha in various posture, और यहाँ पे गौतम बुद्ध की बहुत सारी पेंटिंग मिल जाएगी और अलग-अलग पोस्चर में है, ठीक है, हाँ, अलग-अलग पोस्चर में गौतम बुद्ध को बैठे हुए यहाँ पे आपको पेंटिंग दिख जाएगी। Cave 19 is the first example of chaitya in holy stone, ठीक है, याद रखेंगे। बोला जाता है कि भारतीय इतिहास में चैत्य जो बने या जो चैत्य केव्स बने उनमें प्योर स्टोन का अगर कोई cave है तो वो cave नंबर आपका 19 है, और ये पूरा फाइनेस्ट एग्जांपल है, ठीक है, पूरे वर्ल्ड में फर्स्ट टाइम स्टोन cave का, चैत्य cave का। क्लियर है जी हाँ। उसके बाद देखेंगे बच्चों, the stunning variety of panel and the bracket decoration in this cave include the image of Buddha, ठीक है, ये इसकी सबसे खास बात है। Mounted riders, flying celestials, lion heads, panels, intervals, vegetation. For example यहां पे देख लो, पहले ये देखो पिलर्स दिख रहे हैं आपको, जी हाँ। पिलर्स के बाद में आप देखो ऊपर कितने सारी आपको पोस्चर्स और कितनी सारी मूर्तियां देखने को मिल रही हैं, अलग-अलग पोस्चर में गौतम बुद्ध के बैठे हुए। घूमना चाहिए एक बार, आपको जाना चाहिए। फिर यहाँ पे आप देखोगे ऊपर छत भी देखने को मिल रहा है, उसके नीचे भी स्कल्पचर देखने को मिल रहा है।
ठीक है, फिर आपको स्तूप देखने को मिल रहा है, एक गलियारा देखने को मिल रहा है, इसी स्तूप के किनारे किनारे प्रदक्षिणा करते थे, मतलब परिक्रमा लेते थे, ये चीज भी आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। अब आते cave नंबर 26 में। बेटा cave नंबर 26 जो है ना, ये एक चैत्यगृह है, ठीक है, it is quite similar to cave 19। ये cave 19 से काफी सिमिलर है, देखो ना कुछ अंतर दिख रहा है, बस गौतम बुद्ध बैठे हुए तो दिख रहे हैं, और ऊपर से जो यहाँ पे मूर्तियां एक एक बड़ी बड़ी मूर्ति थी, अब यहाँ पे एक एक खाने में तीन तीन मूर्तियां देखने को मिलेंगी। दिख रहा है आपको? हाँ, यहाँ बस गौतम बुद्ध आपको बैठे हुए मिलेंगे, क्लियर। और यहीं पे अगर आप देखोगे तो गौतम बुद्ध जो है, ठीक है, यहाँ पे आप देखोगे सिमिलर है, आप काफी आर्किटेक्चर सिमिलर है, लेकिन वहां पे स्टैंडिंग में है और यहाँ पे बैठे हुए सीटेड बुद्धा है। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि but a larger dimension and more elaborately, ठीक है, exquisitely provided with the sculpted figures. यहाँ पे आपको बहुत सारे स्कल्पचर्स देखने को मिलेंगे। द चैत्यगृह कंसिस्ट ऑफ हॉल, चैत्यगृह में एक हॉल है, साइड एलिस है, एलिस मतलब प्रदक्षिणा पथ, गलियारा जिसे कहते हैं, and a rock cut stupa front by an image seated Buddha, ठीक है। और एक रॉक कट स्तूपा मिला है जिसमें सामने से दिखता है कि गौतम बुद्ध क्या है, बैठे हुए हैं। आगे देखेंगे द फेसेट जो है, मतलब सामने जो फ्रंट है, ठीक है, वो काफी सुंदर है, काफी भव्य दिखता है, जैसा कि आप देखेंगे, ये क्लियर है। उसके बाद जो इनर पिलर्स हैं, ट्राइफोरियम, ट्राइफोरियम क्या है, ये देखो ट्राइफोरियम, ये दिख रहा है आपको ट्राइफोरियम, ये ऊपर के मेहराब और पिलर्स के बीच में ये ट्राइफोरियम, ये ट्राइफोरियम जो है अपने अपने आप में क्या है, ये देखिए ये ट्राइफोरियम है, क्लियर है, और ये ट्राइफोरियम का एक्सटेंडेड वर्क है, ठीक है, ये आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे ट्राइफोरियम देखने को मिला है between the pillars and the roof arch, ठीक है। उसके बाद देखेंगे aisles, aisles side walls are extensively carved with the image and decorative design. गलियारे के किनारे किनारे जो आपको वॉल्स देख रही हैं, इन वॉल्स में अगर आप देखोगे तो बहुत सारे स्कल्पचर देखने को मिलेंगे और इनको काफी बेहतरीन क्या किया गया है, बनाया गया है। ये अपने आप में क्या है, खास बात है किसकी, cave नंबर 26 की। अब इमेज क्यों, क्योंकि दो चार नाम आपको याद रखने, अपने आप वहां पे इमेज याद करने पे आ जाएगा और आप एग्जाम में एक्सप्लेन कर पाओगे, ठीक है। हाँ, अब इसी में खास बात एक और मिलती है हमें cave नंबर 26 में ही, मारा, टेम्पटेशन ऑफ मारा। ऐसा माना जाता है कि जब गौतम बुद्ध निर्वाण के लिए ध्यान लगाए बैठे थे तब उनके ध्यान को भंग करने के लिए मारा आई थी, ठीक है, द गॉडेस ऑफ डिमॉन।
ऐसा माना जाता है कि यहाँ पे मारा जो बुद्धिज्म में एक डिमॉन के रूप में है, who tempted Gautam Buddha by trying to seduce him with the vision of the beautiful women who in various religions are often said to be the Mara's daughter. ऐसा माना जाता है, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ये फोटो दिखा दूं तो बताऊं, ऐसा माना जाता है कि जब गौतम बुद्ध, ये दिख रहा है आपको इमेज, जब गौतम बुद्ध ध्यान में बैठे हुए थे तब ये किनारे किनारे आपको बहुत सारी महिलाएं देखने को मिल रही हैं, ठीक है। ये ऐसा माना जाता है कि मारा ने गौतम बुद्ध के ध्यान को भंग करने के लिए, ठीक है, उनको आकर्षित करने के लिए बहुत सारी जो महिलाएं हैं, ठीक है, उनको भेजा था। तो यही स्टोरी का डिपिक्शन है। और वो जितनी भी महिलाएं थी सब बोलते हैं they all are the daughters of Mara, ये मारा की पुत्रियां हैं, ठीक है। तो ये भी आपको कहां पे दिखेगा, cave नंबर 26 Ajanta में ही देखने को मिलेगा, ठीक है। आगे समझ में टेम्पटेशन ऑफ मारा, ठीक है, बाय मारा और cave नंबर 26, ठीक है, ऑल क्लियर आई होप। चलिए अब आ जाते हैं Ellora पे। Ellora आप देख रहे हैं किस प्रकार से चट्टान को काट कर बनाया गया है। एक्चुअल में Ajanta जो था वो खड़ी चट्टान को काट के बनाया गया, ठीक है, और जो Ellora था वो स्लोपिंग साइड पे बनाया गया। ये देखिए ना, चट्टान की स्लोपिंग साइड है। तो Ajanta जो है वो परपेंडिकुलर पे है और ये स्लोपिंग साइड पे है। ये एक मेजर डिफरेंस इन दोनों के बीच में ये भी है। तो ellora caves चलिए स्टार्ट करते हैं। Ellora की अपने आप में क्या खास बात थी, तो यहाँ पे देखेंगे Ellora में टोटल 34 caves हैं, ठीक है, जिनमें से 12 cave महायान Buddhist के लिए हैं, cave नंबर 1 टू 12, 17 Hindu caves जो है cave नंबर 13 टू 29 वो Hindu caves हैं, और cave जो 5 caves हैं cave नंबर 30 टू 34, ठीक है, ये आपके Jain फेथ के हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखने को मिलेगा, ठीक है बेटा, चैत्य विहार आप पहले लेक्चर में थे ही नहीं, ठीक है, अगर आपने पहले लेक्चर में नहीं थे फिर भी मैं बता देता हूँ अगर आपका डाउट है, ठीक है। हमारे यहाँ पे जो हिस्ट्री में, हमारे कल्चर में cave दो प्रकार के पाए गए। एक पाया गया चैत्य। चैत्य जो था ये वर्शिप पर्पज के लिए, जहां पे मॉन्क्स वर्शिप करते थे, ठीक है। और एक पाया गया विहार, विहार like the hotels residential purpose, ठीक है, ये रेजिडेंस के लिए यूज करते थे। तो जो बौद्ध भिक्षु या Jain भिक्षु या दूसरे कोई भी भिक्षु थे, वो सभी लोग जो भी संत महात्मा भिक्षु थे, जब वह गुफाओं में, जिन गुफाओं का प्रयोग रहने के लिए करते थे फॉर द रेजिडेंस पर्पज, वो विहार कहलाती थी। और जिन गुफाओं का प्रयोग वो वर्शिप के लिए करते थे, मतलब बस आप ये समझ लो cave टेम्पल, चैत्य को हम एक और नाम देख सकते हैं cave टेम्पल, मतलब वो एक ऐसी गुफा थी जो मंदिर के रूप में थी, जहां पे लोग क्या करते थे, प्रेयर करते थे, वर्शिप करते थे, वो चैत्य कहलाती है। आ गया समझ में?
जी आगे बढ़ेंगे। The Ellora caves are not only a unique artistic creation, मतलब it is not only unique artistic creation, clear, but also with the sanctuaries devoted to Buddhism, Hinduism, Jainism. ठीक है, तो कई सालों तक ये Buddhism, Hinduism, Jainism के लिए थी और that illustrate the spirit of tolerance at that time. कितना परफेक्ट एग्जाम्पल है जहाँ पे एक ही जगह पे तीनों धर्म के लोग रहते थे, अगल बगल उनकी गुफाएँ थी, ठीक है, और लोगों का रहना एक साथ था। ये बताता है द स्पिरिट ऑफ टॉलरेंस। आज के टाइम में ऐसा हो नहीं सकता। आज लोगों ने अपने क्षेत्र, अपनी चीजें बांट रखी हैं और अभी हाल ही में तो आपको बहुत बड़ा मुद्दा देखने को मिल ही रहा है। जल्दी मैं आपको मणिपुर के ऊपर हिस्टोरिकल फैक्ट के साथ में मिलूँगा, शायद कल ही मिलूं, ठीक है। That was characteristics of the ancient India, ठीक है। तो याद रखेंगे हमारे प्राचीन भारत की एक विशेषता थी the spirit of tolerance among the Hinduism, Jainism and Buddhism. कुछ एक्सेप्शन हो सकते हैं बट मैक्सिमम जो था स्पिरिट ऑफ टॉलरेंस, एक टॉलरेंस तो था हमारे यहाँ पे, ठीक है। आगे देखेंगे Buddhist मोन्यूमेंट्स, ठीक है, ये cave नंबर 1 टू 12। आप देखेंगे यहाँ पे टोटल जो 34 caves है इसमें 12 बुद्धिज्म की, 17 हिंदुइज्म की और 5 जैनिज्म की थी। तो पहले हम बात करते हैं Buddhist monuments cave number 1 to 12। तो बोला जाता है ये टोटल जो 12 cave हैं इसमें केवल एक ही चैत्य है, एक ही प्रेयर हॉल है, बाकी सब क्या है, ठीक है, मोनेस्ट्री है। Cave number 5 is unique because it is designed as a hall with the two parallel refectory benches in the center with the Buddha statue, ठीक है, इन द रियर। तो वो ऐसा बनाया गया है कि दो ऐसे बेंचेस देखने को मिलते हैं और रियर में एक बुद्ध का बहुत बड़ा स्टेचू देखने को मिलता है। तो ये डेवलपमेंट भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। नेक्स्ट अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो cave number 5 of Ellora and cave number 11 of the Kanheri caves are only two such Buddhist caves in India. तो बोला जाता है कि दो बेंचेस वाली cave है ना, वो cave नंबर 5 Ellora की और कन्हेरी की cave नंबर 11, पूरे भारत में ऐसी दो ही caves हैं जहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, two parallel refectory benches in the centre with the Buddha statue in the rear, ठीक है, ये दो ही जगह आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, विश्वकर्मा नंबर cave जो है इसमें cave नंबर 10 कहते हैं। विश्वकर्मा cave जो है यहाँ पे seated Buddha in the preaching position, Gautam Buddha बैठे हुए हैं, प्रीचिंग पोजीशन मतलब व्याख्यान मुद्रा में, मतलब वह किसी को उपदेश दे रहे हैं। This is the only chaityagrah in Ellora. याद रखेंगे Ellora में 1 से 12 जो गुफाएँ हैं उनमें केवल cave नंबर 10 जो है ये ओनली चैत्य है।
दिख रहा है आपको? जी हाँ, ओनली चैत्य, also known as carpenters cave. क्यों? इसकी खूबसूरती बहुत अच्छी है, ठीक है। यहाँ पे जो चट्टाने थे, चट्टान है, that an appearance of the wooden beams, ठीक है, ये वुडन बीम्स के अप-, बीम के अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। इन्होंने जो कंस्ट्रक्शन पैटर्न फॉलो किया है वो cave नंबर 19 और 26 का फॉलो किया है, ठीक है। उसी तरीके से इन्होंने अपने आप को कंस्ट्रक्ट किया है, बनाया है। आगे देखेंगे बच्चों, cave नंबर 13 टू 29, ये Hindu मोन्यूमेंट से, Hindu caves हैं। इसको डेवलप करने का श्रेय जाता है कलचूरी और राष्ट्रकूटास को, ठीक है। यहाँ पे cave नंबर 29 जो है इसके ऊपर पीवाईक्यू पूछा भी गया है, इसे हम धूमर लेना cave कहते हैं, ठीक है। और धूमर लेना cave जो है it is dedicated to Lord Shiva, ये भगवान शिव को डेडिकेट किया गया है। All these cave temples contain a rock cut linga yoni within the core of the shrine surrounded by a space of circumambulation, परिक्रमा। तो शिवलिंग है और बाकी चारों तरफ, आपके चारों तरफ क्या है, एक परिक्रमा पथ है। ये धूमर लेना है और ये लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड है, Hindu मोन्यूमेंट है और यह cave नंबर 29 है Ellora की, ठीक है। तो ये आपको एक देखने को मिलता है। आगे देखेंगे बच्चों Kailashnath temple. That Kailashnath temple जो है, हाँ यहां से देखेंगे, देखिए ये दिख रहा है आपको कैलाशनाथ टेम्पल। अब इसकी दूसरी इमेज में लगाना भूल गया। ये पूरा आपको मालूम है, ये पूरा चट्टान है, ऊपर से ऐसे चट्टान को काटते कार्विंग करते हुए ऐसे बना दिया गया है। क्लियर? ये एक चट्टान से इसको कार्व आउट करके यहाँ पे बनाया गया है, ठीक है जी हाँ, ठीक है जी। नहीं बेटा, मैं उससे डिटेल करा रहा हूँ, मैं कोई बुक फॉलो नहीं कर रहा हूँ, मैं सभी बुक से डिटेल करा रहा हूँ जो यूपीएससी की डिमांड है, ठीक है। तो मैं कोई सिंगल बुक नहीं करा रहा हूँ, मैं यूपीएससी की डिमांड पे फोकस हूँ और उसी पे स्टिक। ये आपको दिख रहा है, ये मोनोलिथिक है, ठीक है जी हाँ, ये एक चट्टान से बना हुआ है, क्लियर है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ऐसा माना जाता है कि इसे कृष्णा वन, कृष्णा प्रथम जो थे राष्ट्रकूटा रूलर, इन्होंने इसको करीब मिडिल ऑफ एट सेंचुरी, मतलब, आ, 760 के आसपास में इसको बनाया, बनवाया था। This temple is world famous for being largest single monolithic excavation in the world. पूरे विश्व में सबसे बड़ा मोनोलिथिक एक्सकेवेशन देखने को मिलेगा। क्लियर है। The temple architecture shows traces of Pallava and Chalukya style, ठीक है। और ये जो आर्किटेक्चर है इसमें आपको पल्लव और चालुक्य दोनों की स्टाइल के ट्रेस देखने को मिलेंगे। सबसे खास बात क्या है, यहां पे आपको अमलगमेशन देखने को मिलेगा। कैसा amalgamation? Influence of the विरूपाक्ष टेम्पल और पट्टदकल टेम्पल, ठीक है, ये जो चालुक्य टेम्पल थे इनके एमलगमेशन देखने को मिलेंगे। क्लियर है? विरूपाक्ष टेम्पल, सॉरी विरूपाक्ष टेम्पल जो था, ठीक है, आपके चालुक्य टेम्पल, और दूसरा आपका कैलाश टेम्पल, इन दोनों के एमलगमेशन आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो ऐसा माना जाता है कि यहाँ पे ट्रेसेस पल्लव और चालुक्य के देखने को मिलेंगे। ठीक है, हाँ, और आगे देखेंगे, though it needs to be specified, मतलब ये क्लियर करना जरूरी है कि Kailash temple is not an exact imitation of this two temples, मतलब विरूपाक्ष टेम्पल और आपका कैलाश टेम्पल जो है, इन दोनों का, या कैलाशनाथ टेम्पल जो है, ये इन दोनों का एग्जैक्ट इमिटेशन नहीं है। ये अपने आप में इसकी खुद की क्या है, एक अगर आप देखेंगे तो यूनिकनेस है। ठीक है, ये बहुत यूनिक है बाकी सबसे। The temple is chiefly a Shaivite temple, ये अगर आप देखेंगे तो ये बेसिकली शैव धर्म से संबंधित है, लेकिन यहाँ पे आपको वैष्णव धर्म से बिलोंग करती हुई स्कल्पचर दिखेंगे। पीवाईक्यू है, याद रखना। Ellora की मंदिरों में, ठीक है, सॉरी कैलाशनाथ टेम्पल में वो मंदिर जो है कैलाशनाथ नाम है, तो बिल्कुल क्लियर है कि यह मंदिर तो भगवान शिव या शैव परंपरा से है, लेकिन फिर भी शैव परंपरा होने के बाद भी भगवान विष्णु की मूर्तियां इसमें देखने को मिलेंगी। क्लियर है? तो ऐसे स्टेटमेंट आ सकते हैं कि या जो है, मतलब स्टेटमेंट चार आएंगे जिनमें कंफ्यूजन हो जाएगा। पहला आ जाएगा कि ये वैष्णव को डेडिकेटेड है, दूसरा आ जाएगा यहाँ पे वैष्णव स्कल्पचर देखने को मिलेंगे, ठीक है, या स्कल्पचर ऑफ विष्णु देखने को मिलेंगे। तीसरा आ जाएगा शैव को डेडिकेटेड है और यहाँ पे भगवान शिव से संबंधित स्कल्पचर। तो लास्ट के तीन तो सही है, बस पहला नहीं सही है, डेडिकेटेड टू शैव ही है। तो ऐसे कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है यहाँ पे, ठीक है, तो आपको थोड़ा फोकस करना है। The temple consist four part, मतलब इस पूरे टेम्पल को अगर आप देखोगे चार भागों में बांट सकते हो। एक तो मेन मंदिर, मेन श्राइन, दूसरा एंट्रेंस गेटवे, ठीक है, और तीसरा हो जाता है इंटरमीडिएट श्राइन जहां पे नंदी है, और फिर चौथा है मंडप। तो मंडप, नंदी और घुसने का जो, जो दरवाजा है, एंट्रेंस गेटवे और मेन श्राइन जो मुख्य मंदिर है, यह इसके सबसे बड़े भाग हैं। तो वहां पे देखेंगे ये एंट्री पार्ट, नंदी वाला पार्ट, मंडप वाला पार्ट और मेन श्राइन, ठीक है, ये आप चार भागों में देखने को मिलेगा, ठीक है। हाँ, क्लियर यहां तक जी। मैं अभी जो लेक्चर लूंगा, ठीक है, जो मैं लेक्चर लूंगा यहाँ पे मॉडर्न लूंगा संडे को, Don't be confuse confuse मैं संडे को मॉडर्न लूंगा सुबह 11:30 एम पे लाइव। अगर आप अच्छे से, क्योंकि मैंने कई बच्चों से कई कई बार क्वेश्चन पूछे तो बता नहीं पाते, रिवीजन करने का उनका मन नहीं होता। परफेक्ट रिवीजन होगा, मैराथन होगा, एटी, सिक्सटीन हंड्रेड या फिर अगर आप देखेंगे 1453 से लेकर मैं आपको 1857 तक कराऊंगा, ठीक है। हाँ, उसके अगले संडे को फिर मैं इसका सेकंड पार्ट करा के फिर मेडिवल कराऊंगा। चलिए जैन मोन्यूमेंट्स की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो बोला जाता है cave नंबर 30 टू 34 जो है, ठीक है, 30 टू 34 ये जैन मोन्यूमेंट्स हैं। These caves belong to Digambar sect. ये जो गुफाएं हैं या दिगंबर, मतलब जैन धर्म भी दो भागों में बटा, श्वेतांबर दिगंबर, ये दिगंबर सेक्ट से हैं, क्लियर है। तो यहां पे अगर आप देखेंगे तो इसमें सबसे खास बात क्या है कि यहाँ पे जिना की मूर्ति के साथ साथ यक्ष और यक्षिणी इनकी भी मूर्तियां यहाँ पे देखने को मिलती हैं, ठीक है। सबसे खास बात यहाँ पे क्या है, छोटा कैलाश मंदिर जो cave नंबर थर्टी है, इंद्र सभा cave नंबर 32 है और जगन्नाथ सभा cave नंबर 33, ये तीन cave सबसे ज्यादा फेमस है, क्लियर है। तीन cave सबसे ज्यादा फेमस है। और सबसे खास बात यहाँ पे देखने को क्या मिलेगी, समसवरा, ठीक है, हाँ समस्वरा, समस्वरा क्या है, ठीक है, ठीक है, सम समस्वरा कहते हैं इसको, एक मिनट, ठीक है, समोस्वरा, ठीक है, समोस्वरा क्या है, या इसको एक चीज और बोलते हैं सम वसना, ठीक है, तो ऐसा भी बोलते हैं सम वसना, ठीक है, तो समोसरना भी बोलते हैं इसको। अब ये क्या है, बोला जाता है कि जब जैन तीर्थंकर को ज्ञान मिला, कैवल्य मिला, तो कैवल्य के बाद में जब उन्होंने उपदेश देना शुरू किया लोगों को, तो उसी इंसिडेंट को हम समोसरना कहते हैं। तो इसी cave में आपको Ellora cave के आखिरी में जो जैन caves हैं वहां पे तीर्थंकर को ज्ञान मिलने के बाद में वह बाकी लोगों को उपदेश दे रहे हैं, ऐसा डिपिक्ट किया गया है। मतलब यहां पे आपको अगर देखने को मिलेगा तो earliest Samosarna images were found here, ठीक है जी हाँ। तो यहाँ पे आपको मालूम होना चाहिए ये प्रीचेस से प्रवचन है आफ्टर अटेनिंग द केवल ज्ञानम, केवल की प्राप्ति के बाद में जो उपदेश देते हैं वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो एक बार आप यहाँ पे फिर से देख लीजिए, cave नंबर 5 जो है ये लार्जेस्ट बिहार है, ठीक है, जिसे महा, ठीक है, हाँ महारवाड़ा कहते हैं।
cave नंबर सिक्स जो है यहाँ पे तारा और महामयूरी की मूर्ति है, इमेज है। cave नंबर टेन जो है वो विश्वकर्मा cave है। cave नंबर इलेवन जो है वो दो तला मतलब डबल स्टोरी है। cave नंबर ट्वेल्व जो है तीन तल्ला है, ट्रिपल स्टोरी है। cave नंबर फिफ्टीन दशावतार है। cave नंबर सिक्सटीन कैलाश टेम्पल है। ठीक है, तो एक तो ये देखने को मिलता है। आगे देखेंगे cave number twenty one Rameshwar cave है, यह भी नोट्स में आपको मिल जाएगा। ट्वेंटी टू नीलकंठ, ट्वेंटी नाइन डूमर लेना, थर्टी छोटा कैलाश, थर्टी टू इंद्र सभा। इतना आपको याद रखना है। अब आप में से कई लोगों को कंक्लूजन लिखने में दिक्कत आती थी। अभी जो मैंने आंसर्स आपके देखे, इन आंसर में मोस्ट प्रॉब्लम, ठीक है, मोस्ट प्रॉब्लमेटिक या मोस्ट सीरियस जो कंसर्न है, ठीक है, क्लियर है, मोस्ट मोस्टली जो मैक्सिमम स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम है, ठीक है, मैक्सिमम स्टूडेंट्स की जो प्रॉब्लम है कंक्लूजन आंसर में, ठीक है, हाँ, मतलब मैक्सिमम स्टूडेंट्स की जो प्रॉब्लम है वो है कि सर कंक्लूजन नहीं लिख पाते। तो देखो, अगर मान लो अभी मैंने cave कंप्लीट किया है तो cave का एक बार कंक्लूजन देखो क्या कहता है। ये कहता है the above study reveals that, ठीक है, तो आप यहाँ पे अपने आंसर को डिनोट कर सकते हो, द अबव पॉइंट, ठीक है, reveals how culture and tradition varied over a large span of time, ठीक है, कैसे हमारे यहाँ कल्चर और ट्रेडिशन एक लंबे समय से चली आ रही है। They also reveal how historically Indian rulers were not only tolerant towards different religion but also patronized them. और हमसे ये भी पता चल रहा है क्योंकि सातवाहन ने अगर बनाया तो सातवाहन एक तरफ लेके चलते थे हिंदुइज्म और बना रहे हैं बुद्धिज्म, क्लियर है। तो ये ये भी बताता है कि उस समय के एंशिएंट टाइम के जो रूलर्स थे वो केवल टॉलरेंट ही नहीं थे, बल्कि उन्होंने अलग अलग धर्मों को स्वीकार भी किया, ठीक है जी हाँ, उनको संरक्षण भी दिया। Lessons can be drawn from these times and implemented, ठीक है, हमें यहां से सीख लेनी चाहिए और हमें आज के कंटेम्प्रेरी टाइम्स में इसे यूज करना चाहिए to defeat social unrest and intolerance. मानते हैं आप? अभी जो प्रेजेंट टाइम में हम लोगों के सामने क्या प्रॉब्लम है, हमारे समाज में बहुत बड़ी समस्याएं हैं, इंटॉलरेंस है, इन सभी को समाप्त करने के लिए, इन सभी को सॉल्व करने के लिए हमें इन एंशिएंट टाइम के रूलर्स के बारे में, उनके टाइम के सोसाइटी के बारे में हमें पता करके और यहाँ पे इंप्लीमेंट करना चाहिए। यही हमें यहाँ पे आर्किटेक्चर जो है एक हिसाब से एक फिलोसफी एक्सप्लेन करता है। क्या यहाँ तक समझ में आया? टेल मी, ऑल क्लियर? ठीक है, हाँ।
ओके, तो ये आप इस तरीके से आप अगर आंसर राइटिंग में कंक्लूजन लिखोगे ना तो बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। हाँ क्लियर है। अब इसमें एक अच्छा सा क्वेश्चन आप लिख सकते हो आज Ajanta Ellora, ठीक है। Ajanta Ellora में ऐसा आप लिख सकते हो, ठीक है। हाँ, Ajanta and Ellora यहीं से बना लेते question. Ajanta and Ellora caves reveal how historically Indian rulers were not only tolerant toward the different religions but also patronized them. Comment कर लेंगे, कर लेंगे, बताइए। Ajanta and Ellora caves, ठीक है, और फिर यहां से जोड़ दीजिए, यहां से रिवील, ठीक है, how historically यहां तक लाते हुए, ठीक है, पैट्रोनाइज देम तक जोड़ देंगे आप जी। मतलब Ajanta and Ellora caves, ठीक है, reveal how historically Indian rulers were not only tolerant towards different religions but also patronize them. Comment. और लास्ट में आप क्या लिख देंगे? कमेंट। अब आप बता दीजिए कब कब कौन सी चीजें क्या हुई हैं, बनी है, बता देंगे ना, कंट्रीब्यूशन ऑफ द रूलर्स। तो यहाँ पे जो मेन बॉडी में हेडिंग बनेगी ना, वो heading contribution for the rulers बनेगी, ठीक है। तो थोड़ा सा आप बताइएगा इसको कि इसमें अलग-अलग धर्म के caves मिले हैं, Ajanta में ये है, Ajanta तो पूरी Buddhist है but it was developed at time, ठीक है, किसने डेवलप किया वहां से आप उठा सकते हो। Ellora में आपको तीनों धर्म देखने को मिलेंगे, तो आप दोनों का मिक्सअप करके फिर रूलर्स और रूलर्स के टाइम में जो बनाए गए इन सभी चीजों को, तो इसमें दो पॉइंट है, एक ये तो टॉलरेंट भी थे और दूसरा ये लोग धर्मों को पैट्रोनाइज भी करते थे, इसके लिए आपको Kailash temple was by the Krishna first, ठीक है। तो एक आप वो लिखते हुए फिर कंक्लूजन में आप ये वाला पार्ट लिख दोगे, चलेगा आपको? बताओ, ये वाला पार्ट लिख दोगे चलेगा? जी हाँ। आप दूसरी बात सुन लो, नॉर्मली क्या है कि we are creating a revolution, ठीक है जी हाँ। रेवोल्यूशन क्या, नॉर्मली पहले मैं बहुत से बच्चों को नहीं बोलता था क्योंकि बहुत से बच्चे जो मुझसे जुड़े हुए थे फिनेंशियल प्रॉब्लम भी थी, लेकिन अभी हम लोग बैच लेकर आए हैं सेवन ट्रिपल नाइन में। This is the Udaan batch, जो अगला बैच स्टार्ट हो रहा है फर्स्ट ऑफ अगस्त से, ठीक है। इसकी प्राइस जो है थर्टी फाइव परसेंट बढ़ जाएगी ट्वेंटी फाइव जुलाई को। लेकिन अगर सच में आप चाहते हैं कि दो हज़ार चौबीस या पच्चीस की आप तैयारी कर रहे हो, ठीक है, और एक बार अपना सिलेबस भी आप कवर करना चाह रहे हो, तो आपको कहीं पे लाखों रुपए बर्बाद नहीं करना है, केवल सेवन ट्रिपल नाइन में आप ये बैच ले सकते हो विद द कोड DEEPAK1।
ठीक है। और जैसे आप ये बैच लेते हो, ठीक है, हाँ, I am going to provide you the answer writing, क्योंकि अभी मैं वो अभी एक अगस्त का वेट कर रहा हूं, उसमें भी जो बच्चे एडमिशन लेंगे सबका एक साथ आंसर राइटिंग चलेगा, ठीक है। तो आपका आंसर राइटिंग जो होगा वो मैं प्रोवाइड करूंगा, how to write the best answer, ये सारे बेनिफिट आपको इस कोड को यूज करने के बाद में आपको मिल रहा है और डिस्काउंट भी मिलेगा, ठीक है जी हाँ। तो यही रेवोल्यूशन जो है, मैं अगर आपसे चाहता हूं कि अगर आप सच में तैयारी कर रहे हैं, सीरियस हैं, यूट्यूब पे क्या होता है ना कि मान लो कि मैं ये टॉपिक स्टार्ट किया करा दूंगा, लेकिन दूसरे सब्जेक्ट में कभी-कभी हर एक सब्जेक्ट में वो कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता। यहाँ पे एक डिसिप्लिन के साथ में आप तैयारी कर सकते हो, जो कि बहुत ही मिनिमम प्राइस है। अगर आप इसको ट्वेल्व से डिवाइड करोगे तो आप देखोगे कितने कम टाइम में, इतने कम में यूपीएससी की तैयारी, वो भी उन टीचर्स से जिन जो टीचर्स अभी लाख डेढ़ लाख रुपए देके, मतलब जहां पे लोग बच्चे एडमिशन लेके उनसे पढ़ते हैं, वो आपको यहाँ पे मिल रहे हैं केवल इतने कम प्राइस में। तो सब्सक्राइब दिस कोर्सेज, आए साथ में, मन लगा के मेहनत करते हैं और क्रैक करते हैं यूपीएससी को, ठीक है। चलिए, thank you so much for watching this session, bye bye, take care, have a good day. आप सेशन मंडे को, संडे को होगा मैराथन, फिर मंडे को art and culture.